Hello guys, welcome to my channel hn classes। तो आज की इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है equipotential surfaces and their properties. ठीक है, तो बेसिकली हम समझेंगे Equipotential surfaces है कि उससे रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज है उन सब प्रॉपर्टीज को एक एक करके एकदम डिटेल्स में बेसिक से समझेंगे। ठीक है, तो क्लियर है, गुड। और एक चीज़ देखेंगे साथ में, ये होने के बाद मतलब ये सब समझने के बाद हम लोग देखेंगे how to draw equipotential surfaces. ठीक है, तो Equipotential surfaces को आप किस तरह ड्रॉ करोगे, there are few rules right. तो ऐसे तो आप यूँ ही ड्रॉ नहीं कर सकते हैं ना, तो ड्रॉ करने के लिए जो रूल्स फॉलो करना होगा वो सब मैं समझा दूंगा, यहाँ पे आराम से हो जाएंगे क्लियर। ठीक है, तो क्वेश्चन एग्जाम में इससे रिलेटेड दो तीन मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं ना, तो वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप थोड़ा सा समझने के बाद वो मार्क्स को आराम से ले आ सकते हो, है ना। ठीक है, तो एक काम करते हैं, लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन पूछता हूँ। ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि ऑब्वियसली फिजिक्स की सब्जेक्ट है ना, तो हम लोग फिजिक्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे। क्वेश्चन है एटॉमिक बॉम्ब की, एटॉमिक बॉम्ब मालूम है ना, हाँ, तो एटॉमिक बॉम्ब की फादर किसे, किसे माना जाता है। ठीक है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बोलना इसका आंसर, वहां पे मैं जवाब दे दूंगा, है ना। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, एटॉमिक बॉम्ब के फादर किसको माना जाता है। ओके, तो देखो एक्चुअल में जो ये टॉपिक है Equipotential surface, equipotential word का मीनिंग क्या है। ठीक है, तो इक्वी वर्ड का मीनिंग है इक्वल, ये इक्वी वर्ड का मीनिंग है इक्वल, और पोटेंशियल वर्ड का मीनिंग क्या है, पोटेंशियल मतलब जानते हो, पोटेंशियल अगर एक चार्ज होंगे तो चार्ज से थोड़ी सी दूरी पे, लेट्स कंसीडर ये एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, तो चार्ज से थोड़ी सी दूरी पे यहाँ पे क्या है, ऑब्वियसली नेगेटिव होने से भी पोटेंशियल मिलेंगे, तो इतनी सी दूरी पे, आर डिस्टेंस दूरी पे यहाँ पे क्या मिलेंगे हमें, पोटेंशियल फॉर्मूला क्या था, के क्यू बाय आर। ठीक है, ये फॉर्मूला था, और ये जो फॉर्मूला है इस फॉर्मूला को मैंने डिराइव किया एकदम बेसिक से, वहाँ पे समझाया, तो आप लोगों को लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देख लेना या तो प्लेलिस्ट में चेक कर लेना। तो मैंने क्या किया, हर चैप्टर की प्लेलिस्ट बनाई, ठीक है, और इन सब जो ये सब जो टॉपिक है इन सब टॉपिक्स को मैंने कहाँ से पढ़ा, एस एल अरोरा रेफरेंस से। तो बेसिकली पूरा का पूरा एस एल अरोरा रेफरेंस खत्म थोड़ा सा हो चुका है और बाकी भी खत्म करेंगे, मतलब पूरा का पूरा एस एल अरोरा रेफरेंस मैं आप लोगों को समझा दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, लेकिन आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करना ना, क्या ही है, आप लोग, अम, शेयर करना वीडियोस को और लाइक करना, कमेंट करना है ना, और क्या करना है जानते हो आप। ठीक है, तो आप लोग देखना प्लेलिस्ट में जाके आराम से, और इस तरह से मैंने पढ़ाया ताकि आप लोगों को ट्यूशन लेने की ज़रूरत ना हो। प्राइवेट ट्यूशन लेते हैं ना, तो वहाँ पे मैंने एकदम एक है ना सिस्टमेटिक वे से स्ट्रेटेजिकली आराम से वहाँ पे समझाया। मैंने क्या किया, हर टॉपिक को पढ़ाया, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व कराए उस टॉपिक के ऊपर, ठीक है, ताकि आप लोग का कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो। बोलते हैं ना इसे कि टॉपिक को पढ़ने के बाद क्या करना होता है, उस टॉपिक के ऊपर बेस्ट क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। तब क्या होंगे, आप लोगों का वो कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठ जाएंगे क्लियर, और एग्जाम में जो भी जिस भी टाइप का क्वेश्चन उस टॉपिक से रिलेटेड आए पूछे तो आप आराम से वो सब सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। वही तो चाहिए ना, क्योंकि आप लोग जे डबल ई नीट के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हो ना, उस लेवल के भी क्वेश्चन मैंने वहाँ पे सॉल्व करा। तो आप लोग एकदम बिगिनिंग से आराम से फॉलो करते जाना, ठीक है, क्लियर है, ओके। तो देखो यहाँ पे ये जो चार्ज है, चार्ज से रिल-, अ, चार्ज से थोड़ी सी दूरी पे यहाँ पे क्या मिलेंगे, पोटेंशियल मिलेंगे, ठीक है। तो ये पोटेंशियल की फॉर्मूला है, गुड। तो Equipotential surface का मीनिंग क्या है, एक सरफेस है, सिंपल भाषा में वही है, एक सरफेस है, उस सरफेस के हर पॉइंट पे अगर पोटेंशियल सेम हुआ तो क्या बोलेंगे इसे, उसे बोलेंगे equipotential surface. Easy, okay. Let's consider there is a surface, ये एक सरफेस है। तो इस सरफेस की यहाँ पे एक पॉइंट लिया मैंने ए, यहाँ पे एक पॉइंट लिया बी और यहाँ पे एक पॉइंट लिया सी, ठीक है। तो हर पॉइंट पे अगर पोटेंशियल सेम होंगे, इसमें जो पोटेंशियल है इसको बोला वी ए, इसमें जो पोटेंशियल है इसको बोला वी बी, इसमें जो पोटेंशियल है इसको बोला वी सी। तो अगर V A is equal to V B is equal to V C हुआ तो हम क्या बोलेंगे इसे, Equipotential surface, ठीक है। मतलब यहाँ पे भी अगर पॉइंट लो, उसमें भी अगर पोटेंशियल, इसमें भी अगर पोटेंशियल, हर पॉइंट में अगर पोटेंशियल सेम होंगे तो क्या बोलेंगे उसे, Equipotential surface, है ना। तो ये है सिंपल भाषा में Equipotential surface की मीनिंग, ठीक है। और ऐसे भी और एक एग्जांपल ले लो, इसमें देखते हैं, ठीक है। लेट्स कंसीडर इस साइड मैंने एक पॉइंट लिया, ठीक है, कितनी दूरी पे, आर डिस्टेंस दूरी पे। तो बेसिकली ये जो आर है इसको मैंने बोला सपोज 2 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे भी इसको मैंने बोला आर 2 सेंटीमीटर। तो ये दोनों पॉइंट्स मैंने 2 सेंटीमीटर पे लिया। नीचे भी एक ले लेते हैं 2 सेंटीमीटर पे, ये भी 2 सेंटीमीटर है ना। तो यहाँ पे भी एक पॉइंट लेते हैं 2 सेंटीमीटर पे, ये पॉइंट, ठीक है। और फिर एक काम करते हैं, यहाँ पे भी ऐसे लेते हैं 2 सेंटीमीटर पे। तो बेसिकली हर टॉपिक को मैं, हर पॉइंट को मैंने कहाँ पे लिया, 2 सेंटीमीटर पे लिया, ठीक है। तो 2 सेंटीमीटर पे ये हर पॉइंट्स है। अगर मैं इन पॉइंट्स को इस तरह से कनेक्ट करूं, ठीक है, कनेक्ट करूं इस तरह से, है ना, तब क्या होंगे, तो इस तरह से एक सरफेस बन जाएंगे। लेकिन अभी तो ये सरफेस है नहीं, तो it is a circumference of a circle, तो ये सर्कल लग रहा है ना 2 डिमेंशनल में, ठीक है। तो इसको ऐसे इमेजिन करो अब कि suppose let's consider, imagine a football is there, ठीक है, एक फुटबॉल है, फुटबॉल के सेंटर पे, फुटबॉल तो स्फीयर है, है ना, 3 डिमेंशन, तो फुटबॉल की सेंटर पे अगर आपने इमेजिन किया एक चार्ज, ठीक है, फुटबॉल के सेंटर पे आपने क्या इमेजिन किया, एक चार्ज एकदम सेंटर पे, ठीक है, तो उस सेंटर से हर तरफ इस तरह से ऐसे खींचो आर डिस्टेंस, ठीक है, रेडियस, तो इधर भी आएँगे, इधर भी आएँगे, है ना, पीछे भी जाएँगे, तो हर डायरेक्शन में, समझ तो आ रहा है ना, इमेजिन करना है बस, ठीक है। तो क्या है, फुटबॉल के सेंटर पे आपने एक चार्ज रखा और हर डायरेक्शन में क्या निकाला, electric potential, ठीक है। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल के फॉर्मूला था क्या था, V is equal to K Q by R। तो चार्ज यहाँ पे क्यों रखा, यहाँ पे पोटेंशियल क्या कितना होंगे, सेम होंगे, के क्यू बाय आर, यहाँ पे भी पोटेंशियल सेम होंगे। तो बेसिकली हर पॉइंट्स पे पोटेंशियल क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे ये जो है इसको अगर फुटबॉल इमेजिन करें तो हर पॉइंट्स पे, तो यानी ऐसे भी समझ सकते हो फुटबॉल की जो सरफेस होंगे उस सरफेस की हर पॉइंट्स पे क्या होंगे, पोटेंशियल सेम होंगे। क्यों? क्योंकि सेंटर पे चार्ज सेम है, वही है क्यू, और जो रेडियस है हर पॉइंट्स के लिए for the surface of the football, तो रेडियस सेम होंगे, ठीक है। तो उस हिसाब से क्या होंगे, आप बोल सकते हो football surface will become an equipotential surface. समझ तो गए आप, गुड। तो देखो अगर आपको और एक एग्जांपल चाहिए, ठीक है, तो मैं दे सकता हूँ। देखो एक ऐसा लाइन है, तो इस लाइन में क्या है, पॉजिटिव चार्ज, एक वायर समझ लो, है कि नहीं, नेगेटिव भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ से थोड़ी सी दूरी पे, आर डिस्टेंस दूरी पे, और इस साइड पे भी आर डिस्टेंस दूरी पे मैंने क्या लिया, दो पॉइंट्स लिया, ठीक है। तो इस तरह से लेते गया, ठीक है, तो ऐसे पॉइंट्स लेते गए, समझ तो गए आप, फिर भी मतलब एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूँ मैं, तो अगर आपसे कोई पूछे तो ये दे देना, ठीक है। तो मैंने इन पॉइंट्स को ऐसे कनेक्ट किया, इन पॉइंट्स को ऐसे कनेक्ट किया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे कंसीडर करूँ सिलेंडर, ठीक है, तो क्या होंगे, यहाँ पे भी हम पॉइंट्स ले सकते हैं, यहाँ पे भी ले सकते हैं ना, यहाँ पे भी पॉइंट्स ले सकते हैं, यहाँ पे भी पॉइंट्स ले सकते हैं। तो ये क्या बनाया मैंने, एक सिलेंडर, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग पॉइंट्स ले सकते हैं। तो ये जो सिलेंडर है, इस सिलेंडर के सरफेस क्या बन जाएँगे अभी, Equipotential surface, ठीक है। तो यहाँ पे जितना पोटेंशियल होंगे, यहाँ पे भी उतना पोटेंशियल, यहाँ पे भी हर पॉइंट्स पे पोटेंशियल क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक है। तो आप बेसिकली बोलोगे surface of the cylinder is now an equipotential surface, ठीक है। तो ये था मीनिंग, कहानी Equipotential surface की जो कॉन्सेप्ट है वो है। लेकिन जो प्रॉपर्टीज है वो प्रॉपर्टीज को थोड़ा सा समझना पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि इनसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको बोलेंगे कि proof that, proof that electric field is perpendicular to equipotential surface, ठीक है, ऐसे प्रूफ करने देंगे। ये क्या है, एक प्रॉपर्टी है। देखो आपने यहाँ पे आप देख पा रहे हो कौन सी प्रॉपर्टी, ये Number two, electric field is always normal to the equipotential surface, ठीक है। ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछेंगे आपको, है ना, कैसे है प्रूफ करो वो बोलेंगे। मैं यहाँ पे एकदम बेसिक से दिखा दूंगा, आराम से समझा दूंगा, ठीक है, टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, ठीक है, गुड। तो अभी देखो एक काम करता हूँ, रुको इसको मिटा देते हैं ना, आप लोग नोट करके रखना। देखो पहला टॉपिक क्या है, पहला property, no work is done in moving a charge in an equipotential surface, ठीक है। एक्चुअल में क्या है, सपोज ये एक Equipotential surface है, ठीक है, तो इसमें मैंने दो पॉइंट्स लिया, एक पॉइंट यहाँ पे लिया और एक पॉइंट यहाँ पे लिया, ठीक है। तो इस पॉइंट का नाम है ए, इसका नाम है बी। यहाँ पे जो पोटेंशियल है इसको बोला वी ए, यहाँ पे जो पोटेंशियल है इसको बोला वी बी, ठीक है। यहाँ तक देखो क्लियर है कि नहीं। क्या किया मैंने यहाँ पे, एक सरफेस ही तो लिया है ना, उस सरफेस में मैंने क्या लिया, दो पॉइंट्स लिया। अगर ये सरफेस Equipotential surface होंगे तो यहाँ पे जो पोटेंशियल है और यहाँ पे जो पोटेंशियल है दोनों सेम होंगे, तो basically V A is equal to V B होंगे, ठीक है। हम लोगों को एक फॉर्मूला मिला था, फॉर्मूला क्या था, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस क्या था कि work done in bringing a charge, ये तो था, है कि नहीं। सपोज यहाँ पे आपने एक चार्ज कंसीडर किया क्यू, अगर इस चार्ज को यहाँ, यहाँ से यहाँ तक लेके जाना है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, वर्क करोगे, ठीक है, क्योंकि आपको लेके जाने के लिए क्या करना होगा, क्या करना होगा, फोर्स लगाना होगा। अगर फोर्स लगाओगे तो ऑब्वियसली फोर्स है, डिस्प्लेसमेंट है, तो वर्क करोगे। तो यहाँ पे जो वर्क करोगे आप इस चार्ज को यहाँ से यहाँ तक लेके जाने में, तो वो वर्क डन जीरो होंगे, ये बोला गया यहाँ पे, मतलब नो वर्क डन, ठीक है। उसको प्रूफ करना है, कैसे करोगे, देखो ध्यान से, जो पोटेंशियल डिफरेंस होंगे यहाँ पे उसको कैसे लिखोगे, यहाँ से तुमने शुरू किया यहाँ तक गया, तो इसको हम बोलेंगे इनिशियल पॉइंट और इसको बोलेंगे हम लोग फाइनल पॉइंट, ठीक है। तो इनिशियल से फाइनल तक लेके गया। जब भी आप कोई चीज का डिफरेंस लेते हो तो क्या करते हो, ऑलवेज फाइनल से इनिशियल को माइनस करते हो, वही तो करते हो ना, यस। तो पोटेंशियल डिफरेंस को आप लिखोगे final potential minus initial potential. तो फाइनल पॉइंट पे जो पोटेंशियल होंगे वो तो वी ए है, इनिशियल पॉइंट पे जो पोटेंशियल है उसे हम बोलेंगे वी बी। आ रहा है कि नहीं समझ में, यस गुड। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल होंगे, पोटेंशियल डिफरेंस, वो होंगे final potential minus initial potential and this is equal to work done by Q, ठीक है, work done in bringing the charge, वही तो डेफिनेशन था। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या पाया, अगर Equipotential surface होंगे तो ये दोनों पॉइंट्स पे पोटेंशियल सेम होंगे, तो V A is equal to V B होंगे। तो इसका मतलब अगर मैं यहाँ पे वी ए लिखा, वी बी जगह पे वी ए लिख सकता हूँ, तो यहाँ पे वी ए लिख दिया, ठीक है, minus work done by Equal to work done by charge. तो ये दोनों सेम है, माइनस कर रहे हो जीरो होंगे, है कि नहीं? Is equal to work done by charge, Q को इधर लेके आओ तो वर्क कितना हो जाएंगे, जीरो, ठीक है। तो Equipotential surfaces पे अगर कोई चार्ज को मूव करोगे तो क्या होंगे, वर्क डन जीरो होंगे, ठीक है। ये है प्रूफ, इससे ऐसे इस तरह से प्रूफ कर दो, दो मार्क्स मिल जाएंगे आराम से, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है electric field is always normal to the equipotential surface, ठीक है। तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो ना कि ये मतलब पेपर पेन लेके बैठ जाओ आराम से, आराम से मेरे साथ करते करते जाओ, ठीक है। तो तभी तो क्लियर होंगे ना, गुड। यूं ही आप लोग तो जे डबल ई नीट क्रैक नहीं कर सकते, है कि नहीं? यस। तो देखो नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी है उसे समझो, ठीक है। क्या है नेक्स्ट प्रॉपर्टी कि electric field is always normal to the equipotential surface. इसे कैसे प्रूफ करोगे, ठीक है। तो अगर एक Equipotential surface है, इसको मान लिया इस तरह से ड्रॉ किया मैंने, ये है Equipotential surface, ठीक है। ये सरफेस इस तरह से है, ये है Equipotential surface. तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, नॉर्मल होंगे, इसे प्रूफ करना है। नॉर्मल मतलब 90 डिग्री बनाएंगे, किससे, सरफेस से। नॉर्मल मतलब वही तो है ना, परपेंडिकुलर है 90 डिग्री, ठीक है। तो अगर ये Equipotential surface होंगे तो इससे नॉर्मल होंगे इलेक्ट्रिक फील्ड। तो ये जो मार्कर है ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसे प्रूफ करना है, ठीक है, गुड। तो देखो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिया और यहाँ पे भी एक पॉइंट लिया, इस पॉइंट का नाम सेम ए दे देते हैं, इसका बी, ठीक है। तो ये जो ए है इसमें पोटेंशियल सपोज आपने बोल दिया वी ए है और इसमें जो पोटेंशियल है वी बी, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक चार्ज को लेके आया सपोज, तो ये डिस्प्लेसमेंट हुआ, या तो ऐसे ही लाइन एक समझ लो, ठीक है। तो ये Equipotential surface मैंने इस तरह से रखा, ठीक है। आपको क्या बोला कि इलेक्ट्रिक फील्ड 90 होंगे, ये प्रूफ करो, किससे 90 होंगे, Equipotential surface से 90 होंगे, वो तो समझ में आ गया, गुड। तो अभी प्रूफ करना है, कैसे करोगे, उसके लिए चाहिए आपको एक छोटा सा फॉर्मूला, एकदम छोटा सा फॉर्मूला, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला इसको भी हमने प्रूफ किया था, फॉर्मूला है dV is equal to minus E dot D R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, इसको हमने लेक्चर नंबर 5 पे शायद प्रूफ किया था, ठीक है। तो आप लोग देख लेना प्लेलिस्ट में, एकदम आराम से डिटेल्स में वहाँ पे समझाया मैंने इस चीज़ को। और इस टॉपिक के ऊपर बेस्ड, मतलब इस फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने सॉल्व किया लेक्चर नंबर 6 पे, ठीक है। इस, ये तो लेक्चर नंबर 7 है ना प्रीवियस लेक्चर में, तो मैं लिंक दे दूंगा, आप लोग प्लेलिस्ट में भी चेक करना, बार बार बोल रहे हो ना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने I I T J double E level की भी क्वेश्चन सॉल्व कराया वहाँ पे, ठीक है। तो इस टॉपिक के ऊपर जो बेस्ट क्वेश्चन मैंने करा है वो इंपॉर्टेंट है, आई रिकमेंड आप लोग देखना, ठीक है, ओके। तो देखो dV is equal to minus E dot D R, यहाँ पे dV मतलब क्या, पोटेंशियल डिफरेंस। सपोज चार्ज को यहाँ से यहाँ तक लेके आया तो ये हो गया फाइनल पोटेंशियल, ये हो गया इनिशियल पोटेंशियल। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या लिखोगे, V A minus V B, Is equal to minus E D R cos theta लिखोगे, क्योंकि ये तो डॉट प्रोडक्ट है, ये जानते हो आप, ठीक है। ओके, तो V A minus V B इसका आंसर क्या होंगे, जीरो होंगे। क्यों? दोनों पोटेंशियल सेम होंगे। क्यों? अगर Equipotential surface होंगे तो दोनों पोटेंशियल सेम होंगे। अभी अभी समझा। ओके, तो इज इक्वल टू आप लिख सकते हो minus E D R cos theta, ठीक है। तो यानी माइनस को इधर लेके आओ तो आप लिख सकते हो E D R cos theta, ठीक है, ये लिख सकते हो, और इज इक्वल टू जीरो लगा दो, ठीक है। तो यहाँ तक आ रहा है कि नहीं? यस, आया समझ में, क्लियर है। तो नेक्स्ट स्टेप में देखो, ये जो क्वांटिटी है, यहाँ पे तीन क्वांटिटीज है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड, डिस्प्लेसमेंट और क्या कॉस थीटा, तीनों को मल्टीप्लाई किया, करने के बाद क्या हुआ, जीरो हुआ। हमें पता है कोई भी चीज को जीरो से मल्टीप्लाई करो तो क्या होंगे, जीरो होंगे, अदरवाइज जीरो तो नहीं होंगे, है ना। कोई भी चीज को जीरो होने के लिए, मतलब यहाँ पे ये जो मल्टीप्लिकेशन है ये जीरो होने के लिए क्या होना होगा, यहाँ में से इनमें से किसी को जीरो होना होगा, ठीक है, तभी तो जीरो मिलेंगे आंसर, ठीक है। तो जीरो से मल्टीप्लाई करने पर ही आंसर जीरो आते हैं। तो देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ई तो जीरो नहीं हो सकता, यस, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड है बोला आपको, वही तो पूछा कि इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर है, वो प्रूफ करो। डीआर भी जीरो नहीं हो सकता क्योंकि तुमने डिस्प्लेसमेंट किया कुछ डीआर है कि नहीं। तो जीरो होने के लिए ऑप्शन किसके पास है, इसके पास है, कॉस थीटा, ठीक है। तो ऐसे भी समझ सकते हो, अगर ई को इधर लेके जाओ और डीआर को इधर लेके जाओ तो क्या होंगे, cos theta will be equal to zero, ऐसे भी समझ सकते हो, है ना। तो आप बोल सकते हो basically cos theta will be equal to zero. तो कॉस थीटा जीरो कब होंगे, जब थीटा इज इक्वल टू 90 होंगे। क्यों? क्योंकि कॉस 90 की वैल्यू कितना है, हाँ बोलो, कॉस 90 की वैल्यू जीरो, ठीक है। तो कॉस थीटा जीरो होने के लिए थीटा कितना होगा, होना होगा 90। अभी देखो जब भी आप डॉट प्रोडक्ट लेते हो, ठीक है, सपोज यहाँ पे लिख देता हूँ A vector dot B vector किया तो आपको क्या मिलता है, यहाँ पे ए बी कॉस थीटा। तो थीटा इज द एंगल, ठीक है। तो थीटा इज द एंगल किसका किसके बीच में एंगल है, जिसका आप डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो, आया समझ में? ओके, तो थीटा एंगल है जिसका आप डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो उसका बीच में। तो यहाँ पे देखो थीटा 90 आ गया, तो थीटा 90 आ गया मतलब तो आपने किसका डॉट प्रोडक्ट लिया, ई और डी आर का। तो जिसका डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो उसके बीच में जो एंगल होंगे वही तो 90 होंगे, है ना। यस, तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो ई और डी आर का, तो दोनों के बीच में एंगल कितना होंगे, 90 होंगे। वही है कॉन्सेप्ट की जिसका आप डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो उसका ही बीच में जो थीटा होंगे, एंगल होंगे, वही लिखोगे, ठीक है। तो बेसिकली डी आर कौन सी है, ये है डी आर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई और डी आर के बीच में अगर एंगल 90 होंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड को डी आर से 90 बनाना होगा, ठीक है।
ऐसा है। तो डी आर क्या है, ये तो सरफेस है, सरफेस में यहाँ से यहाँ तक लेके आए अपने चार्ज को, ठीक है। तो ये सपोज मार्कर है डी आर, तो आपने क्या किया, डी आर से 90 बनाया, किसको बनाया, इलेक्ट्रिक फील्ड को, ठीक है, ऐसे किया। तो यानी आप बोल सकते हो सरफेस से ये इलेक्ट्रिक फील्ड 90 बन गया, ठीक है। तो इस तरह से प्रूफ करना होगा। तो बेसिकली ये भी क्वेश्चन 2 मार्क के लिए पूछे जाते हैं, हाँ। तो आप लोगों को सिर्फ ये थीटा इज इक्वल टू 90 दिखाना होगा। किस तरह से दिखाना है, अगर कॉस थीटा 0 होंगे तो थीटा ऑब्वियसली 90 होना होगा, ठीक है। तो आप बोलोगे लास्ट में से लिख देना कि electric field must be perpendicular और 90 डिग्री और normal to the surface. D R मतलब सरफेस ही है क्योंकि डी आर सरफेस पे है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, next property equipotential surface are closer together. इसको मिटा देता हूँ, आप लोग इसे नोट डाउन करके रखो, ठीक है। हम्म।